नमस्कार साथियों, आज हम लोग बात करेंगे आम के दो फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर की। पहला है झुमका या CLUSTERING, दूसरा है इंटरनल नेक्रोसिस ऑफ मैंगो। झुमका या CLUSTERING, इसमें होता क्या है, इसमें जैसे फ्लावर फ्लावरिंग होती है मैंगो में और फ्रूट सेट हो जाता है और फ्रूट एक सर्टेन स्टेज तक बढ़ता है, मतलब पी स्टेज या ज़्यादा से ज़्यादा मार्बल स्टेज तक बढ़ता है। उसके बाद उसका डेवलपमेंट रुक जाता है और पेनिकल के टेप पर ऐसे फ्रूट्स एक बंच के अपीयरेंस में, ऐसे बंच के अपीयरेंस में दिखते हैं। इसी नाते इसको झुमका का किसान बोलते हैं क्योंकि झुमका जैसा दिखता है या क्लस्टर जैसा दिखता है। बाद में फ्रूट्स क्या होता है, करीब लगभग एक से डेढ़ महीने बाद ये धीरे धीरे ड्रॉप कर जाते हैं और अल्टीमेट किसान का नुकसान होता है। यह होता क्यों है इस तरह की बीमारी? खासतौर पर इलाहाबाद, सॉरी लखनऊ के जो हमारा मलिहाबाद वाला एरिया है उसमें काफ़ी कई बार देखी गई है, खासतौर पर जब एडवर्स वेदर कंडीशन पाई होती है और वो भी फ्लावरिंग के समय। फ्लावरिंग फरवरी मार्च के महीने में जब एडवर्स वेदर, एडवर्स वेदर का पर्टिकुलरली हम जो कंसर्न है लो टेम्परेचर का होना। जब फरवरी मार्च के महीने में लो टेम्परेचर नॉर्मल से बिलो टेम्परेचर हो जाता है तो उस पर्टिकुलर ईयर में इस तरह के CLUSTERING या झुमका फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर की संख्या काफ़ी ज़्यादा देखने को मिली है। ऐसे में एक और कारण कहा जाता है कि जब इस लो टेम्परेचर हो जाता है तो या तो लो टेम्परेचर या दूसरा कई बार क्या होता है, किसान अनजाने में, जो आर्चर्डिस्ट है अनजाने में पेस्टिसाइड का स्प्रे फ्लावरिंग टाइम में कर देते हैं, इनडिस्क्रिमिनेट यूज ऑफ पेस्टिसाइड, और स्पेशली फ्लावरिंग टाइम पर, और कई बार तो सिंथेटिक पैराथॉइड्स का स्प्रे कर देते हैं। तो ऐसे करने से क्या हो जाता है, लो टेम्परेचर हो जाए या इनडिस्क्रिमिनेट यूज ऑफ पेस्टिसाइड अगर कर दिया जाए, खासतौर पर इंसेक्टिसाइड, कब, at the time of flowering, तो क्या हो जाता है, जो पॉलिनेटर है वो पॉलिनेटर यानी हनी बीज, हाउस फ्लाई, जो मैंगो का मेजर पॉलिनेटर, वो मारे जाते हैं और उनकी एक्टिविटी डाउन हो जाती है। लो टेम्परेचर में भी एक्टिविटी डाउन हो जाती है और इनडिस्क्रिमिनेट यूज ऑफ पेस्टिसाइड करने से भी उनकी संख्या काफ़ी घट जाने से इस तरह की समस्या जो झुमका या CLUSTERING की समस्या देखी गई है। खासतौर पर ये पुराने आर्चर्ड में खासतौर पर समस्या खासतौर पर देखी गई है। और कुछ ऐसे रिपोर्ट हैं कि दशहरी का जो कंप्लीट दशहरी मोनोकल्चर जो कह सकते हैं ना, पूरी के पूरी आर्चर्ड दशहरी की है, उसमें कोई अदर वैरायटी नहीं है, तो वहां पर भी झुमका की समस्या ज़्यादा देखी गई है। तब ये भी समझ सकते हैं कि एक कहीं ना कहीं एक पॉलिनेशन समस्या है, या तो पॉलिनेटर की एक्टिविटी लो हो गई या मोनोकल्चर ऑफ दशहरी करने से क्रॉस पॉलिनेशन नहीं हुआ। अब क्रॉस पॉलिनेशन नहीं हुआ तो क्या हुआ, वहां भी इस तरह के झुमका या क्लस्टरिंग की इश्यूज आते हैं। और इसमें कहा जाता है कि सर्टेन टाइम के बाद जो इनकी एम्ब्रियो होती है इसे फ्रूटलेट्स की, वो श्रिवेल्ड हो जाती है ये और अवॉर्ड कर जाती है, अल्टीमेट फ्रूट ड्रॉप हो जाता है। तो यदि कारण यह है तो management क्या है? तो कुल मिलाकर अगर पॉलिनेटर की एक्टिविटी डाउन हुई है तो हमें पॉलिनेटर की एक्टिविटी को बढ़ाना होगा। तो कैसे बढ़ा सकते हैं? हम बी हाइव्स रखें। ऐसे समय में आप बी हाइव्स को जो है जब हमारे फ्लावरिंग टाइम mango की हो तो उस समय पर हेक्टेयर अगर सात से आठ बी हाइव्स रख दी जाए तो पॉलिनेटर्स की एक्टिविटी बढ़ जाती है। पहली बात तो बी हाइव्स रखें। दूसरा, इनडिस्क्रिमिनेट यूज जो पेस्टिसाइड का है खासतौर पर फ्लावरिंग टाइम पर, वो तो बिल्कुल ना करें। तो इसमें पेस्टिसाइड का स्प्रे एट ब्लूम टाइम ना किया जाए और जो भी किया जाए वो रिकमेंडेड टाइम पर करें। दूसरा, third one, monoculture of Dasheri. Monoculture को खासतौर पर जो नए बाग लगाए जाए या ऐसे एरिया जहां पर लग रहा है कि रिपीटेडली इसकी समस्या हो रही है, वहां पर किसान टॉप, टॉप वर्किंग कर कर या फ्रेम वर्किंग कर कर या कहीं जहां बीच में जगह हो वहां पर अदर वैरायटी का प्लांटेशन करें। और नए बाग लगा रहे हैं तो कहा जा रहा है कि मोनोकल्चर खासतौर पर दशहरी इज मोस्ट सस्टेनेबल, तो दशहरी का मोनोकल्चर अवॉइड करें और दशहरी के केस में कम से कम पाँच से छः percent other variety of mango लगाएं, जिससे कि पॉलिनेशन, क्रॉस पॉलिनेशन हो सके दूसरी वैरायटीज का और इस समस्या से निजात पाया जा सके। ऐसे भी कहा गया है कि अदर वैरायटी लगाने से पॉलिनेशन और फर्टिलाइजेशन बहुत अच्छी होती है और फर्टिलाइजेशन अच्छा होने के कारण फ्रूट सेटिंग भी अच्छा होता है। तो दोस्तों, झुमका का कारण, सिम्टम, कारण और management, इसकी बात हुई। दूसरी जो नेक्स्ट हमारी फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर है वह है इंटरनल नेक्रोसिस।
अब इंटरनल नेक्रोसिस में क्या होता है, इसका पहला सिम्टम्स दिखता है कि जब डार्क ग्रीन कलर का जो है डेवलपमेंट हो जाता है और एपिकल पार्ट ऑफ फ्रूट पर होता है। अगर मैंगो फ्रूट को आप देखें तो अगर इस हिस्से में डार्क ग्रीन कलर का इनिशियल डेवलपमेंट हो तो समझिए कि इंटरने-, इंटरनल नेक्रोसिस का सिम्टम्स आ, आ रहा है। फिर अगर उस ऐसे फ्रूट्स को अगर काट कर देखें तो सीड के ऊपर जो सीड है वहाँ पर ब्राउन एरियाज का डेवलपमेंट हो जाता है। सीड में ब्राउन एरियाज जो है, यहाँ पर तो एपिकल पोर्शन पर तो डार्क ग्रीन कलर का, डार्क ग्रीन कलर का डेवलपमेंट होता है। अगर सीड को देखें तो ब्राउन एरिया का डेवलपमेंट हो जाता है। बाद में ये ब्राउन एरिया का डेवलपमेंट मीजोकार्प यानी पल्प एरिया में भी देखने को मिलता है। तो इसमें क्या हो गया, formation of brown area in the seed and mesocarp, specially जो ग्रोइंग फ्रूट्स हैं। बाद में क्या होता है कि रॉटिंग ऑफ फ्रूट स्टार्ट होता है, कहाँ से, सीड से। सीड से फल सड़ने लगता है, इसी को इंटरनल नेक्रोसिस कहा जाता है। और इसमें भी, इस बीमारी में भी दशहरी कहा जाता है कंपेरेटिवली ज़्यादा ससेप्टेबल है। तो दशहरी ज़्यादा ससेप्टेबल है, तो इसके लिए अब इसका कारण क्या है, पहली बात ये तो होगी सिम्टम की बात, काज क्या है? इसका काज ये माना गया है कि ये बोरान डिफिशियंसी के कारण होता है, यानी माइक्रोन्यूट्रिएंट की, बोरान जो माइक्रोन्यूट्रिएंट है उसकी कमी के कारण होता है। और इंटरनल नेक्रोसिस की बात करें तो मैंगो के अतिरिक्त आंवला में भी पाया जाता है। कई बार पूछ दिया जाता है कि इंटरनल नेक्रोसिस किस क्रॉप में पाई जाती है, तो अगर उस अल्टरनेटिव में मैंगो नहीं है और आंवला है तो आंवला को आपको ध्यान रखना होगा, आंवला में भी नेक्रोसिस पाई जाती है। और इसका काज क्या है, बोरान की डिफिशियंसी। तो management क्या होगा, अगर जिस एरियाज में, जिस आर्चर्ड में इस तरह के symptoms आए हैं हिस्टोरिकली, तो किसान को चाहिए कि फ्रूट डेवलपमेंट स्टेज पर पॉइंट पॉइंट फाइव परसेंट बोरान का स्प्रे करें, यानी पाँच ग्राम पर लीटर बोरान का स्प्रे, दो स्प्रे कर ले, तीन, दो से तीन स्प्रे अगर पंद्रह दिन का डेवलप अंतराल पर करता है और पी स्टेज, तो इस समस्या से निजात पाया जा सकता है। दोस्तों ये थी JHUMKA और इंटरनल नेक्रोसिस की पहचान, कारण और निवारण।